गुड आफ्टरनून बच्चों, आज हम थर्ड में करेंगे chapter six how many times how many times यानी ये जो चैप्टर है, इसमें बताना है आपको कि एनिमल्स जो हैं, उनके बारे में बताना है कि कितनी उनकी लेग्स हैं, यानी इसमें प्लस और मल्टीप्लाई के अकॉर्डिंग ही क्वेश्चन आया है। तो यहाँ पे ये लेग्ड एनिमल्स हैं। Legged animals there are five goats कितनी गोट्स हैं? One two three four and five तो ये वाली जो है नज़र नहीं आ रही है, लेकिन यहाँ भी गोट रखी हुई है इन्होंने। तो अब इन्होंने यहाँ पे बताया कि हाउ मेनी लेग्स टुगेदर तो अब बच्चों, यहाँ पे अगर एक गोट है, ये दूसरी, तीसरी, चौथी और पांचवी है तो एक गोट की कितनी लेग्स हैं? फोर दूसरी की भी फोर इसकी भी फोर यहाँ भी फोर और यहाँ भी फोर तो कितने हो गए? One two three four five यानी कि फोर कितने टाइम्स आया है? Five times one two three four and five यानी कि फोर फाइव टाइम्स आता है तो इक्वलिटी इक्वल क्या हो जाता है ये ट्वेंटी तो यानी फाइव टाइम्स जब फोर आता है one two three four five कितने टाइम्स फाइव टाइम्स जब फोर आता है तो इक्वल हो जाता है वो ट्वेंटी के। और हम इसको मल्टीप्लाई भी कर सकते हैं। अगर फोर को हम फाइव टाइम्स प्लस करें तो भी ट्वेंटी आता है। अगर फाइव इंटू फोर करें तो भी ट्वेंटी आता है। तो इसी तरह से सेकंड थर्ड क्वेश्चन है, वो आपको मैं एक्सप्लेन करती हूँ। तो बच्चों, यहाँ पे आप देख रहे हो स्पाइडर हाउ मेनी स्पाइडर्स कितने स्पाइडर्स हैं यहाँ पे? वन टू एंड थ्री कितने हैं स्पाइडर्स थ्री हैं। वन टू थ्री तो यहाँ लिखेंगे हम थ्री उसके बाद में पूछा है one spider has dash legs यानी एक स्पाइडर की कितनी टांगे हैं? One two three four five six seven eight अगर एक स्पाइडर की कितनी टांगे हैं? आठ। तो हम लिखेंगे एट लेग्स यानी स्पाइडर कितने हैं? कितने स्पाइडर हैं? One two three three spider हैं। तो एक की कितनी लेग्स हैं? एट हैं। In all spider legs और थ्री टाइम्स यानी कि थ्री टाइम्स इनकी लेग्स हैं। तो हम इनको क्या करेंगे? One two three three times ये स्पाइडर हैं। तो लेग्स कितने आएँगे इनके? एट। तो ये इज इक्वल टू कितना हो जाता है? ट्वेंटी फोर। यानी हम यहाँ लिखेंगे एट, फिर प्लस एट, फिर प्लस करेंगे एट। बच्चों, आप समझ रही हो ना? एक एक स्पाइडर की लेग्स एट हैं, दूसरे की भी एट हैं और तीसरे की भी एट हैं। तो अगर हम इनको प्लस करते हैं तो ये कितना हो जाता है? ट्वेंटी फोर। तो इसी तरह से अगर हम थ्री को, थ्री स्पाइडरों को एट के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो तो भी क्या आएगा? Twenty four. तो ये समझा आपने ये क्वेश्चन। इसी तरह से इनको हम प्लस भी कर सकते हैं और मल्टीप्लाई भी कर सकते हैं। अब यहाँ पे थर्ड क्वेश्चन है, do you know this legged fellow, this is an octopus. ये भी एक वाटर एनिमल है जो पानी में होता है, इसको ऑक्टोपस कहते हैं। तो ये ज्यादातर बड़े बड़े समुद्रों में होता है। तो यहाँ पे इसकी कितनी लेग्स हैं, यहाँ पे हम देख रहे हैं इसकी लेग्स कितनी है, देखो one two three four five six seven and eight. तो कितनी लेग्स आ गई? एट लेग्स हैं इसकी। One two three four five six seven eight, तो एट लेग्स हैं इसकी। एक ऑक्टोपस की एट लेग्स हैं। How many legs all together do five. अब हमें देखना है कि अगर फाइव होंगे तो उनकी कितनी लेग्स होंगी। अगर एक की एट है तो हमें फाइव की लिखनी है। तो यहाँ कितने बॉक्स हैं? One two three four five. तो फाइव ऑक्टोपस की हमें देखनी है कितनी लेग्स होंगी। तो एक की हम एट लिखते हैं, दूसरे की भी एट लिखते हैं, तीसरे की भी एट लिखते हैं, चौथे की भी एट लिखते हैं और पांचवें की भी एट लिखते हैं। हमें पांच ही लिखते हैं ना, one two three four five, यानी फाइव ऑक्टोपस हैं हमारे पास। तो फाइव ऑक्टोपस हमारे पास है, तो एक की अगर एट लेग्स हैं तो फाइव की कितनी होंगी, हमें इनको प्लस करना है तो इसका आएगा फोर्टी। ऐसे ही अगर आपको मल्टीप्लाई करना हो तो आप कैसे करोगे, यहाँ पे फाइव टाइम्स हमने क्या लिखा, फाइव टाइम्स क्या है हमारे पास, एट है, तो इसको हम क्या करेंगे, यहाँ भी फोर्टी आएगा। तो फाइव को कितने टाइम्स हमें, फाइव को किसके साथ मल्टीप्लाई करना है, एट के साथ, यानी कि फाइव जो ऑक्टोपस हैं तो वन की अगर एट है तो बोलो जी जो फाइव है उनकी कितनी होंगी, तो फाइव इंटू एट करोगे, फाइव एट ज़ा फोर्टी। ऐसे हम प्लस करके लिखते हैं और ऐसे हम मल्टीप्लाई करके लिखते हैं। तो अब हम आज का इतना ही करते हैं, इससे आगे हम कल क्वेश्चन करेंगे। Okay bye.